पदार्थ विज्ञान के BMS फर्स्ट एर के लेक्चर सिरीज में हमने पिछली वीडियो में न्याय दर्शन कंप्लीट किया था अभी तक हम सांख्य, योग, वैसेशिक और न्याय ये चार दर्शन पूरे कर चुके हैं आज से इस वीडियो से पूर मिमान्शा दर्शन स्टार करते हैं और अगर आपके पास जोक्टर प्रभोध एरावर जी की सचेत्र पतार्थ विज्ञान बुक है तो आप उसमें पेज नंबर 25 खोल के बैठ सकते हैं अधर्वाइस आप सिंपली वीडियो को देखके नोट्स भी बना सकते हैं तो अब बारी है पूरु मिमान्शा दर्शन की तो मिमान्शा का जो वर्ड होता है जो मिमान्शा वर्ड है उसका अर्थ बेसिकली होता है जानने की इच्छा तो पर्याय देख लेते हैं पूरु मिमान्शा के क्या क्या है धर्म मिमान्शा जैमिनी धर्म मिमान्शा यग्य विद्या द्वादश लक्षनी और इसमें से बेसिकली जो सबसे इंपॉर्टेंट नाम है वो जो पर्याय इंपॉर्टेंट है वो है धर्म मिमानसा तो पूर मिमानसा कई बार धर्म मिमानसा के नाम से भी आ जाता है देख लेते हैं प्रवर्तक अचारे कौन हैं के अचारे जैमनी और जैमनी के नाम से इनका जो जो पराय बनाएक जैमिनिय धर्म विमान सा बनता है। ठीक है? इसके बाद देखते हैं जैमिनी के बारे में एक मत्त की अनुसार अचारे जैमिनी वेद व्यास के शिष्य थे। कभी-कभी बादरायन और व्यास को एक ही माना जाता है। यदि ऐसा है तो महाभारत की परंपरा के अनुसार जैमिनी को व्यास का सिश्य कहा जा सकता है जैमनी ने अनेक गरंथों की रचना की है जैसे जैमनी ये सामवेश सहीता, जैमनी ये अश्वमेद पर्व महाभारत, जैमनी ये पूर्व मिमानसा सूत्र और जैमनी ये श्रोत सूत्र आदी ठीक है तो बेसिकली ये जो माने जाते हैं पुरान गरंथों के जितने भी हमारे पास प्रूफ है जितना भी वहाँ वर्णन मिलता है उसके अकॉर्डिंग जो अचारे जैमिनी जो की पूर मिमानसा धर्शन के प्रवर्टा का अचारे है वो वेदव्याजी के शिष्य माने ज मिमांसा का basically अर्थ जिग्यासा होता है या फिल जिग्यासा के अलावा वस्तू के स्वरूप का याथार्थ ग्यान याथार्थ मतलब कि बिलकुल सत्ते रोप में उसका ग्यान होना थीक है अब इनोंने बताया कि वेद के दो भाग है कर्मकांड और ग्यानकांड कर्मकांड और ग्यानकांड से क्या मतलब है कि जो भी हमारे वेद लिखे गए हैं उसके दो भाग इनोंने करें एक भाग में तो जहां है कि सारी क्रियाओं को यग्यादी, हवन, बली, होम इन सब कवर्णन आता है और दूसरा भाग कहा जा सकता है वेदों का ज्यानकांड जहां धर्म की बाते होती है और क्रिया कलाप से जादा मोक्ष, आत्मा, शरीर इन सब को जानने की बात होती है सुक्ष्म से सुक्ष्म चीज़ को स्थूल से स्थूल चीज़ को तो वहां ज्यान की प्रधानता होती है कर्म कांड वाले भाग में यग्य हों बली आधी इन सब कर्म कांडों की प्रधानता होती है फिर कर्म कांड पर की गई है कर्म मिमांसा जिसे पूर मिमांसा की नाम से जाना जाता है और ग्यान कांड पर ग्यान मिमांसा की गई है जिसे कहते हैं वेदान्त दर्शन इसके बाद पूर्मिमानसा के बाद हम दूसरा पढ़ेंगे वेदांत दर्शन तो पूर्मिमानसा जो की गई है वो बेसिकली वेद के जो कर्मकांड वाला भाग है उसको वो जादा मानते हैं उसको वो प्रायोटी मान के जितनी भी बाते कही है वो कर्म कांड से related कही गई है और इसके बाद जो हम वेदान्त दर्शन पढ़ेंगे जो की आखरी आस्तिक दर्शन है हमारा पढ़ने की सीरीज में उसमें जो जादातर बात की गई है वो ग्यान मिमानसा ग्यान को जानने की इच्छा के लिए की गई है पूर्मिमानसा दर्शन का मुख्यविषय धर्म है ठीक है इस दर्शन के अनुसार जिससे कल्यान की प्राप्ति हो अभी इसका नेक्स पेज देख लेते हैं उसे धर्म कहते हैं जिससे कल्यान की प्राप्ति होती है उसको धर्म कहते हैं इसमें वेद के यग्य परकवचनों की व्याख्या की गई है, जैसे कि मैंने बताया कि ये टोटली वेद से लिया गया एक दर्शन है, वेद पर पूरी तरा आशरित, वेद के जो कर्मकांड वाले पार्ट है, उस पर आशरित दर्शन है, पूर मिमानशा इस दर्शन को पूर्व मिमान सा इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें ज्यान का विचार करने से पूर्व कर्मकांड पर विचार किया गया है तो ज्यान के विचार से पूर्व किसी चीज़ को जानने की अपिक्षा सबसे पहले कर्मकांड उसके पूर्व में ही कर्मकांड करने का इसमें वर्णन कर दिया गया है इसलिए इसे पूर्मिमांसा कहा जाता है इसके बाद ही वेदान दर्शन के ज्यान कांड को समझा जा सकता है ये भी इन्होंने क्लियर कर दिया कि पहले जब हम कर्म कांड को जान जाएंगे उसके बाद ही हम ग्यान कांड वाले पोर्शन को जान पाएंगे अताय से पूर मिमान्शा और वेदान दर्शन को उत्तर मिमान्शा कहा जाता है पूर मिमानशा दर्शन में परमाणू के अलावा अन्य किसी दार्शनिक तत्व का वर्णन नहीं है ठीक है जिसे अलग-अलग हमने दर्शनों में देखा कई लोगों ने शर्ट पदार्थ, शोड़स पदार्थ, इन सब चीज़ों का वर्णन किया प्रकर्ति पुरुश लेकिन जो पूर मिमानशा दर्शन है उसमें केवल एक दार्शनिक तत्व परमाणू के उपर बात हुई है बाकी किसी तत्व बर बात नहीं हुई है और इसका मुख्य विशे केवल धर्म माना गया है और कई लोग इसे ऐसा भी है कि कई लोग इसे दर्शन नहीं मानते, क्योंकि वेद में जो लिखित ग्यान है भले ही वो कर्मकान से सम्मंदित है पर पूर मिमानशा उसका यदि ग्यान करवा रहा है तो उसे दर्शन में इंक्लूट करना ही चाहिए भले ही उसमें किवल एक तत्व परमाणू भी बात हुई है और कुछ न कुछ ग्यान मिला है तो इसलिए उसे दर्शन में इंक्लूट किया गया है अब पूर मिमानशा के दर्शन और उसके के अचारे और उनके ग्रंत हा जाते हैं तो basically हमें एक याद रखना है जैमिनी और जैमिनी का है पूर मिमानशा सूत्र जो की पूर मिमानशा दर्शन पर लिखी गई बुक है इसके बाद एक कुमारिल भटकी भी श्लोका वारतिक और तंतर वारतिक करके कभी-कभी पूछ लेते हैं और ये सब जो अचारे हैं अगर आप competitive exam के तैयारी कर रहे हैं तो इनको अलग से note कर सकते हैं आप सभी अचारे और उनके द्वारा लिखी गई जो भाश्य है या जो कि किस प्रकार के इसमें chapters हैं किस प्रकार के उसमें उसके भाग किये गए हैं पाद के रूप में देखते हैं मिमानशा दर्शन में total इन्होंने 16 अध्याय बताए हैं जिनमें से 12 अध्यायों को क्रमबद किया गया है टोटल 16 अध्याय हैं जिसमें से 12 ही जिसका पठन पठन किया जाता है ऐसे केवल 12 चप्टर है और बाकी के जो 4 चप्टर है वो माना जाता है कि वो परिशिष्ट भाग है जो 16 जो 12 चप्टर आये शुरू के उसमें कुछ कुछ चीज़ जो रहे गई तो उनहार चप्टर की जो छूटी छूटी चीज है उसको हमने बाकी के 4 अध्या अध्यायों में बताया है तो ऐसे जो चार अध्याय बाकी के उसको संकर्ष कांट देवता कांट या फिर 12 अध्यायों का परिशिष्ट इस नाम से भी जाना जाता है और पठन पाठन में किवल ये शुरू के जो 12 चप्टर है उनहीं का यूस किया जाता है ठीक है अब उन 12 चीजों में भी जैसे हमने वैशेशिक और नयाय दर्शम में बढ़ा था कि हर एक अध्याय के दो दो पाठ थे जिने अहनिक कहा गया था उसी प्रकार यहां 12 चैप्टर में भी हर एक चैप्टर के इन्होंने चार पाथ बताए है ठीक है चार पाथ एक पाथ जो होता है वो 12 इंटू 4 करते हैं तो टोटल हो गए आपके पास 48 पाथ ठीक है उसमें से भी 3 में 4-4 एक्स्टर है यानि 12 एक्स्टर है तो टोटल यहां पे आ जाते हैं आपके 60 पाथ तो अगर कुश्चन आ सकता है कि आपका पूर मिमान सा दर्शन में टोटल जो सूतर है उसकी बुक प इसमें सूतरों की संख्या कितनी है या फिर इसमें मद भिन्निता में कुछ कितने सूतर हैं और अगरा वगरा यह सब उतने इंपोर्टन लिए में आपको अध्याय कितने हैं टोटल और उसमें पाध कितने हैं यह जरूर याद रखना है इसके बाद इन्होंने अध्यायों क्या index है किस की सद्धाय में किस की सीज का वर्णन दिया गया है उसके बारे में सब कुछ बताया गया और आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसका वर्णन जो है जितना भी वर्णन इसमें दिया गया है तो यह अधिकतर कर्म कांडो पर ही आधारित है इसमें किसी प्रकार की तत्यों की बात ही नहीं की गई है एकसेप्ट परमाणू जैसे पिछले वाले दर्शनों में हमने देखा कि शटपदार्थ की कहीं वर्णन किया है कहीं सोला पदार्थों का अलग-अलग उनको जानने का प्रकड़ती का पुरुष का लेकिन यहां इस सरीके की कोई बात नहीं आई है यहां केवल वही चीज़े आई है जो कि कर्म कांड में यूसफुल होती है यग्य की विधी को दूसरे यग्य में करने का वर्णन मंत्रों का प्रेओ कुछ कर्म यह सब तंत्रों का वर्णन यही सब चीज़े यहां पर आई है ठीक है तो यह याद रखने कि प्रतिय एक अधिकरण जो कि अधिकरण हमने यहां पे सबसे नीचे देखा था 907 अधिकरण है और हर एक अधिकरण को इन्हों ने पाज भागों में विभक्त कर दिया है और उसका नाम क्या रखा है विशय संशे पूरुपक्ष उत्तरपक्षर सिध्धान था ठीक है तो नाम तो नहीं पूछा जाएगा कि क्या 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 अधिकरण में विभक्त किया है लेकिन कभी कभी ऑप्शनल क्वेश्चन में MCQ's में यह आ सकता है कि अधिकरण विभाक किस दर्शन द्वारा किस दर्शन की सूतर में किया गया है तो याद रखना है कि वो फूर मिमान सा दर्शन है जिसमें अधिकरण के अधार पर विभाजित किये गए है ठीक है अब देखते हैं यह हमने पढ़ लिया जो पूर मिमान सा दर्शन था उसका हमने बेसिक इंट्रोडक्शन पढ़ चुके हैं अब हम देखते हैं इसकी ऐसी कौन कौन सी चीजे हैं जो इसने में सिंधान्त दिये हैं और ऐसा क्या क्या है जो इसका आयरवेद में लिया गया है इस दर्शन का तो पहला आता है अथातो धर्म जिग्यासा सेम ऐसा ही मिलता जुलता जो श्लोक हैं हमने पढ़ा था किसमे वैशेशीक दर्शन में पर वहाँ जिग्यासा वर नहीं आता आया था अथा अथातो धर्म विख्यास्यामा व्याख्यास्यामा ठीक है तो यहाँ पर जो जिग्यास वाला सूत्र है दोनों में एक quotation लिखके reference पूछा जा सकता है तो याद रखना है कि जिग्यासा वाला है वो पूर मिमान सकता है और था तो धर्म व्याख्यास से अगर बात आती है तो परतम सूत्र किसका है वो है वैशेषिक दर्शन का तो पूर्मिमान सा सूत्र इसका रेफरेंस यहां पे दे दिया है अब धर्म को जानने की जिग्यासा है इसी जिग्यासा को जानने के लिए संपूर्ण गरंत लिखा गया सबसे पहले जो केश्यन ही अराइस किया गया कि अब धर्म को जानने की इच्छा हुई है तो अब धर्म को जानने के लिए जो जो काम होते हैं उसका वर्णन आगे होगा धर्म की व्याख्या करते हुए कहते हैं कि धर्म वह है जो वैदिक आदेश द्वारा से खाया जाता है चाओदन अलक्षणो अर्थो धर्मा यानि क्या बोला है कि प्रिर्णा या उपदेश अर्थ वाला ही धर्म है जो उपदेश का अर्थ करता है या प्रिर्णा देता है किस चीज़ की वही धर्म है इसी तरीके से अलग अलग दर्शनों ने धर्म की अलग अलग परिभाशा दी है जैसे कि अगर हम वैशेशिक दर्शन की बात करें तो वैशेशिक दर्शन की धर्म की परिभाशा में ये आया था कि शट पदार्थों के ग्यान के पश्चात उसके जो द्रव्यों के गुड धर्म को अगर जान लिया जाए तो धर्म को जानना ही मोख्ष की प्राप्ती का कारण है वहाँ पर पदार्थो, द्रव्यो और उसके धर्मों को इंकलूट किया गया था धर्म की परिभाशा के अंदर ठीक है तो यहाँ परिभाशा क्या दे दिये है धर्म की की प्रिणना या उपदेशर्थ वाला है ही धर्म है मिमान सा दर्शन प्रत्यक्ष और अनुमान के अपिक्षा वेद को ही धर्म के संबन में प्रमाण मानता है ठीक है तो इनोंने जो मेन अभी प्रमाण वाले सेक्षन में भी बात आएगी कि इन्होंने भले सी प्रमाड़ों की संख्या मानी है अधिक लेकिन केवल जो मेन एक प्रमाड़ मानते हैं वो वेध वाला प्रमाड़ यानि आपतोरदेश यानि शब्द प्रमाड को ही इनोंने बेसिक सबसे महत होता दी है धर्म का प्रमुक्सादन यज्यादी कर्मकांड है इनोंने धर्म का प्रमुक्सादन ग्यान नहीं बताया है तत्तों का ग्यान पतार्तों का ग्यान होने से मोक्ष प्राप्ति हो जाती है यह नहीं बताया, नोने धर्म का जो मुख्य साधन है, वो बताया, यज्यादी कर्म कांड, ठीक है, इसके बाद मोक्षि बारे में नोने क्या बोला है, पूर्मिमान शक्या नुसार, शरीर, इंद्रिय, विश्यों का संबंध ही बंधन है, और इनका संबंध ना होना ही परिभाशा अलग अलग आई है अभी हमने न्याय दर्शन के अकॉर्डिंग पड़ा था तो उन्होंने बोला था कि 16 तरीके के पदार्थ बने हैं उन्होंने यदि उनका ग्यान हो जाए तो मोक्षी पराप्ति हो जाएगी वैसे शिक ने बताया कि यदि 6 पदार्थों 6 पदार्थों का हमें ग्यान हो जाता है तो वही मोक्ष है ठीक है तो हर दर्शन के अकॉर्डिंग मोक्षी परिभाशा अलग है धर्म की परिभाशा अलग है और मोक्षों प्राप्ति करने के उपाई अलग है जैसे हमने योग द द्वारा मोक्षी प्राप्ति की जाती है ठीक है तो इसी तरीके से हर डर्शन के मोक्ष प्राप्ति के उपाए में भी हम कंपेरिजन करते हुए चलेंगे तो अभी तक इसके पहले पार्ट में इतना ही रखते हैं नेक्स वीडियो में पूर्न वानसा द्वारा दिये गए और सिध्धांतों के बारे में हम पढ़ेंगे डिटेल में अपूर सिध्धांत इश्वरवाद प्रमार्नेवाद आदे तो अभी तो इतना ही रखते हैं